हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C12 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन अपने आप ही ऑटो टच करने लगता है और यानी कि ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आप मोबाइल फ़ोन के साइड वाला जो पावर बटन होता है, इस पावर बटन को उंगली से दबा के रखिए। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं, इन सभी ऐप्स को आपको अपडेट करना है। ठीक है ना, तो कैसे करेंगे, देखिए आप अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करिए। इसमें आपको सबसे ऊपर राइट साइड के टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना है। आपका ना ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको नीचे मैनेज ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये नीचे की साइड ये अपडेट अवेलेबल के नीचे आपको सी डिटेल पे टैप करना है। तो इस वाले पेज में आपको वो सभी ऐप्स आपको दिखाई देंगे जो आपके अपडेट नहीं है। तो इन सभी ऐप्स को भी आपको अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है। कैसे, देखिए अगर आप किसी भी ऐप को जो है उंगली से दबा के रखेंगे ना तो एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है। आपका ना ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको नीचे नीचे की साइड ये स्टोरेज एंड कैच के ऑप्शन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज, दूसरा क्लियर कैच। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें ओके कर देना है। तो आपका नीचे यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन का जो है ना सभी ऐप्स को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन के ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता है ना। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे यहाँ पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है उसे आपको टैप करना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के ऑटो टच की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पर टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है।
इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस आपको बताया सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती ऑटो टच की, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है और वहाँ पे अपना फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फ़ोन ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है ना। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।